हेलो इंडिया, सुप्रभात, की हाल चाल, कैसे हो मेरे दोस्तों? मैं भी बहुत ज्यादा बढ़िया हूँ। नए ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है जम्मू कश्मीर से। वैसे दोस्तों आज ना संडे है और मैंने सोचा घर की ना सफाई की जाए, क्योंकि आपको पता है हमारे घर पे कोई भी छोटी देवी नहीं है, मतलब हमारे घर पे बहनें नहीं है। बहनें भाई घर पे जरूरी है, सही है यार। मतलब बहन है मेरी, उसकी शादी हो चुकी है, उल्टी दो छोटी छोटी बहनें हैं ना, उल्टा नुकसान करती हैं। मे भी उनके कल या परसों पेपर खत्म हो जाएंगे, फिर आ ही जाएगी, फिर आपको पता चल ही जाएगा। और भाई संडे है, मैंने सोचा क्यों ना सफाई करी जाए, क्योंकि मामी जी को पहले फुर्सत नहीं मिलती है, उधर खेतों उधर भी काम करना पड़ता है, थोड़ा बहुत गोबर शोबर उठाना, घर पे भी खाना शाना बनाते। देखो भाई सुबह के साढ़े नौ दस बज चुके हैं और इतनी ज़्यादा धूप निकली हुई है ना, इतनी ज़्यादा धूप में खाना शाना बनाना पड़ता है। और घर घर वालों को बोलता तो हूँ शादी करवा दो, कोई नई बोटी आ जाएगी, काम शाम करने में थोड़ी सहायता हो जाएगी, करवाते ही नहीं एनीवे, चलो बाद में करवा ही देंगे, क्या शादी के पीछे पड़ा हूँ। तो आज का सीन मैंने सोचा है कि आज का ब्लॉग ना थोड़ा हटके बनाते हैं। आपको घर वाला टूर तो मैंने काफ़ी ज़्यादा दे दिया, आज मैंने सोचा है क्यों ना भाई खेतों वाली साइड चलते हैं और खेतों वाली साइड गेहूं हमारी का क्या हाल है, जो हमें छः महीने खानी है, एक साल खानी है, गेहूं दिखाते हैं। बारिश के बाद मैंने सोचा काफ़ी ज़्यादा खराब हो चुकी है, वो सारा आपको पता चल ही जाएगा ब्लॉग में। और दूसरी ये चीज़ दिखानी है खेतों वाली साइड हमने कौन कौन सी सब्जी उगाई है, सारा आपको ब्लॉग में पता चल ही जाएगा। तो ठीक है मेरे दोस्त, आज का दिन शुरू करते हैं लेके कान्हा जी का नाम, जाओ कान्हा जी की, इतना फास्ट फास्ट बोले जा रहा हूँ। और बाहर का कुछ ऐसा नज़ारा है। और भाई हमारे गांव में ना वो भागवत कथा चल रही है सात आठ दिन के लिए, आवाज़ आ रही होगी, मतलब रोड वाली साइड ही चल रही है। 101 कुंड बनाया हुआ है, मतलब 101 कुंड है, 110 कुंड है, कुछ 101 कुंड है शायद, कुछ ऐसा ही है। और सारे घर वाले कुछ टाइम के बाद चले जाएंगे भागवत सुनने के लिए। और घास लाने का काम भी आज मेरा ही है। मैंने बोला लक्की तू आज रेस्ट कर, घास मैं लेके आऊंगा खेतों वाली साइड से, सही है ना। और भाई लोग, काफी सारे भाई लोग कमेंट कर रहे थे वहां पे ना एक एग्जॉस्ट फैन लगा दो। भाई एग्जॉस्ट फैन तो मैं लगवा दूंगा, इवन कि यहाँ पे कनेक्शन भी है, पर मुझे नहीं लगता धुआं निकलेगा यार। मुझे लग रहा है यहाँ पे ना एक बड़ा छेद करके ना टायर लगाना पड़ेगा, या फिर कोई चिमनी चिमनी लगानी पड़ेगी। एनीवे भाई मेरा ना ये डकार शार सारे वीडियो बनाते क्यों आते हैं यार। मतलब अभी ना जो मैंने खोआ बनाया था ना घर आने के बाद वो सारा खत्म हो चुका है। मैंने कम खाया, लक्की ने ज्यादा खा लिया भाई। तो अभी हमने फिर से दूध इकट्ठा कर लिया है रात का और आज सुबह का, फिर से खोआ बनाना है। बट खोआ बनाने में दिक्कत पता क्या है, मामी के ना पहले एक घंटा हो चुका है खाना बनाते बनाते, दो घंटे और लगने वाले हैं खोआ बनाने के लिए। और तीन घंटे इस टीना के नीचे बैठना भाई बहुत ज्यादा, क्या बोलूं अभी मैं। तो मैंने बोला है आप रहने दो, मैं बना लूंगा, क्योंकि मुझे आता तो नहीं है, बस उसे हिलाना होता है।
और मेरे दोस्त, मैंने बोला है ना, हमारे गाँव में चल रही है श्री कृष्ण भगवान की भागवत कथा और मामा जी भी अभी जा रहे हैं रेडी होके। मतलब मामा जी जा नहीं रहे थे, मामी जी ने थोड़ा फोर्स करा है, क्योंकि हवन कुंड चल रहा है ना 101 कुंड बनाया हुआ है, वहाँ पे बैठना पड़ता है गाँव वालों को। मतलब अपनी चॉइस है तो मामी बोल रही है मामा जी को बैठने के लिए, और मामा को है भाई खांसी की प्रॉब्लम, दमा की प्रॉब्लम तो धुएँ के पास बैठ नहीं सकते तो इसलिए थोड़ी वो फाइट चल रही थी। और अभी मामा जी जा रहे हैं कुंभ भरने के लिए। कुंभ मतलब जब भागवत बैठती है ना, वहाँ पे एक कलश भरा जाता है और वहाँ पे जो कलश में जो पानी डाला जाता है ना, बड़ा पवित्र पानी होता है। और वो भरने के लिए जा रहे हैं कोई जगह यहाँ पे एरमा एरमा। बोला जाता है कि हरिद्वार से ना पानी वहाँ पे आता है एरमा में। जैसे हम हल्की बोड़ी से पानी भरते हैं, गंगा जल भरते हैं, वो कभी खराब नहीं होता। सेम यहाँ भी ऐसा ही है। यहाँ से अगर हम गंगा जल लेके आते हैं ना, वो कभी खराब नहीं होता। तो वहीं पे जा रहे हैं सारे आज। ट्रॉली में जाने वाला है, ट्रैक्टर की ट्रॉली जाने वाली है कम से कम दस पंद्रह, क्योंकि गाँव भी काफ़ी बड़ा है और बागवत भी काफ़ी बड़ा सप्ताह होने वाला है, हम सप्ताह ही बोलते हैं तो सारे अभी रेडी हो रहे हैं। मेरे दोस्त अभी खेतों की ओर निकलने वाला था, इतने में भाई मामी ने चढ़ा दी यहाँ पे दूध। अभी मेरे को ना इसका खोआ बनाना है, दिख रहा है ना कम से कम चार पाँच लीटर होगा। इसको मतलब उड़ा उड़ा के इसका एवेपोरेशन कर करके भाई इसे हिला हिला के कम से कम लास्ट में ना आधा किलो खोआ बनाना है। तो कम से कम लगने वाला है इस प्रोसेस में आधा घंटा, एक घंटा मान के चलो। तो ठीक है भाई, अभी कहाँ पे है कड़छी? कड़छी से हिलाता रहूँगा और शाम तक, नहीं शाम तक नहीं, एक दो घंटे में बन ही जाएगा भाई। क्योंकि मामी जी ऑलरेडी यहाँ पे एक घंटा बैठे हुए थे ना। ओके। बस मेरे को पूरा एक घंटा ना ऐसे हिलाना है भाई। खाने में जितना टेस्ट आता है, क्यों ना आज खुद बना के चेक किया जाए कि मैं टेस्ट बना सकता हूँ या नहीं बना सकता।
चार पैसे
मामी अंदर काम कर रहे थे ना, मामा रेडी होके मतलब कब से वेट कर रहे थे कि मुझे पैसे तो मेरे को जाना है। तो मामी थोड़ा सा लेट हो गए, मामा चले गए रूट के भाई।
गिर गया जेह्ड़ा ओह्दे कोला निं चाढ़ने चुढ़ने। उन्न जाना निं मेरे मेरे कोल सौ रपेआ ना
मामी आप तुसी नहीं जा रहे? क्यों?
कर कम्म।
अच्छा मामी नहीं जा रहे। पहले मेरे को लग रहा था मामी जा रहे हैं। मामी बोली है घर पे काम है, मैं नहीं जा रही। भाई, आप पढ़ने वाली है मुझे गालियाँ इसे बोलते हैं, नज़र हटी, दुर्घटना घटी। मैंने पता नहीं एकदम से ना लकड़ी आगे लगा दी और सारा दूध, जो मेन वाला दूध होता है ना ऊपर मतलब क्रीम टाइप, वो सारा बाहर निकल गया। अभी पक्का गालियाँ पड़ने वाली है। इससे पहले मामी जी अंदर आए, मुझे साफ़ करना पड़ेगा सारा ये। सारा सत्यानाश हो गया यार। आज मैं आपको सिखाऊँगा खोआ कैसे खोआ कैसे बनाते हैं, बर्फ़ी कैसे बनाते हैं, स्वीट्स कैसे बनाते हैं। बट दिक्कत ये है कि जे वाली गलती मत करना यार। मैंने एकदम से ना आग आगे कर दी और जिसका खामियाजा मुझे भुगतना पड़ा। इवन की यहाँ तो बिखरा हुआ है, पीछे वाली साइड भी काफ़ी ज़्यादा है भाई। ए यार क्या कर दिया मैंने।
तो मेरे दोस्त, अभी का सीन कुछ ऐसा है, जो मैं खोआ बना रहा था ना, वो अभी ना मामी से बना रहे हैं, क्योंकि मेरे को खाना भी खाना था, मैं आ गया साइड पे। और अभी मेरा काम है भाई, अभी मेरे को जाना था खेतों वाली साइड, बट दिक्कत ये है कि मेरे को जाना था घास लेने के लिए, पर लक्की ना पहले ही घास लेके आ चुका है। अभी मेरा काम है कि इसे ना पराली के साथ ना कुतर के डाल देता हूँ, क्योंकि मामी जी अभी खोआ बना रहे हैं, फिर खोआ बनाने के बाद उन्हें आना पड़ेगा घास डालने के लिए। तो इससे अच्छा कि मैं ही वो काम कर देता हूँ जो इनके, उनके हिस्से वाला काम है, सही है ना? और वो मेरे हिस्से वाला काम कर रहे हैं, खोआ बना रहे हैं। और शाम को जाएँगे खेतों वाली साइड, क्योंकि अभी ना तगड़ी वाली धूप पड़ रही है। और शाम को जाएँगे, सही है ना? वैसे मेरे को जाना था अभी घास लेने के लिए, पर वो लक्की लेके आ चुका है। तो ठीक है मेरे दोस्त, अभी ना घास कुतर लेते हैं, क्योंकि अपनी गौशाला ना वेट कर रही है, दिख रहा है ना? गाय माता की ना गुस्सा हो रही है, जल्दी लेके आ घास, है ना? ठीक है। पर लाइट भी होनी चाहिए ना, लाइट है या नहीं? ओके, नहीं है? ओ माय गॉड, लाइट ही नहीं है भाई। तो अभी थोड़ा वेट करना पड़ेगा। अरे बंद कर देता हूँ, पता चले लाइट आ गई और चलता रहेगा ये। भाई घास को उतर के हम पहुँच चुके हैं फिर से घर वापिस, और भाई थोड़ा बहुत ना जल गया है इस बार। ये खराब क्यों हुआ मामी ये? दिख रहा है ना नीचे लगा हुआ है भाई, एक साइड ना आग थोड़ी बहुत ज्यादा थी शायद, तो एक साइड से ना नीचे लग गया भाई। नीचे लगना मतलब थोड़ा ना पक गया है, दिख रहा है? कलर भी थोड़ा चेंज हो गया, जेलो जेलो लग रहा है। मेरे दोस्त लाइट आने दो थोड़ी अंदर।
कढ़ाई पतली कढ़ाई पतली है।
और भाई चार किलो दूध का ओनली कितना बना है? आधा किलो भी नहीं बना है इस बार, आधा किलो हो ही जाएगा वैसे।
अद्धा किलो भारा होंदा होवे। कढ़ाई मांजदे एह् khoe स्वाद पता कि'यां लगदा।
भाई लोग पूरा ना कम से कम एक घंटा दूध को हिलाने के बाद और चार किलो का ओनली आधा किलो खोआ बना है, कुछ ऐसा है, जमी जमी लग रहा है भाई। अगर मैंने इसमें चीनी डाल दी ना, कम से कम आधा किलो का एक किलो तो हो ही जाएगा, फिर तो बर्फी बन जाएगी। पर दिक्कत यह है फिर अंशु भी खा लेगा, लक्की भी खा देगा, और मतलब सारे खा ही लेंगे, खत्म हो जाएगा। इसलिए मैं चीनी डालता नहीं हूँ, और बिना चीनी कोई खाता ही नहीं है। और मेरे को बिना चीनी भी भाई चीनी वाला टेस्ट आता है। क्या कुछ स्मेल आ रही है मस्त वाली यार, ओ माय गॉड। भाई लोग शाम के ना साढ़े चार हो चुके हैं। अगर आप नोटिस करोगे ना मेरा चेहरा ना बड़ा फ्रेश फ्रेश नजर आ रहा होगा। वो पता क्यों है? क्योंकि भाई दोपहर को ना कम से कम दो ढाई घंटे की नींद आती है। वो पता क्यों आती है, मुझे आज पता चला। हम ना दही खाते हैं दबा के, तो भाई दही खाने के बाद ना बहुत ज्यादा नींद आती है। जो भी हमारे घर का दही खाता है ना दोपहर को ऐसे सो रहा होता है, पर थोड़ी सी रात को दिक्कत होती है, फिर रात को ना ग्यारह बजे सोना पड़ता है। अगर आप दिन में भी सोगे रात को भी सोगे तो दिक्कत हो सकती है। तो मेरे दोस्त कुछ ऐसा नजारा है। मामा जी सुबह गए थे भाई कुंभ भरने के लिए, मतलब जो भागवत बैठा है ना अब जाके वापिस आया है। मतलब वहाँ पे ना खाना शाना सात दिन चलता रहेगा, अभी भी आवाज आ रही होगी। और अभी चलते हैं भाई खेतों वाली साइड। मैंने आपको बोला था ना ब्लॉग के स्टार्टिंग में आज हम जाएँगे खेतों वाली साइड अपनी गेहूँ की फसल देखने के लिए, सही है ना?
और अपनी भाई मशीन भी खराब हो चुकी है, वॉशिंग मशीन, इसलिए मामी को सारे कपड़े दिख रहे हैं ना, सारे हाथों से धोने पड़े हैं भाई। खाना बनाना, दूध निकालना, गोबर शोबर उठाना, बर्तन शर्तन, झाड़ू पोछा, कपड़े शपड़े, भगवान इतना काम कोई कैसे कर सकता है यार, मानना पड़ेगा सच्ची यार। और मेरे दोस्त आपको याद है ना, जब राम मंदिर, श्री राम मंदिर का उद्घाटन हुआ था, उसके मैं तीन चार दिन के बाद ना दर्शन करने के लिए गया था। उस टाइम मैं ना देखो कितना सारा प्रसाद लेके आया हूँ और मेरी पैंट की पॉकेट में था, अब जाके मिला है, सॉरी बैग में था। और भाई इसमें है तुलसी माता जी की माला, और तुलसी माला जी की माला पता कौन पहनता है? जो प्योर वाला वेज हो। हमें तो चलो घूमना पड़ता है कभी कभी ना, नॉन वेज हो जाता है। मामी लेग पीस खा, मुर्गा खाते हो? नहीं, फिर ये लो तुलसी माता की माला, ये पूरा ही पकड़ लो। ये प्रसाद भी है, श्री राम मंदिर का है, अयोध्या का। और जी आ चुकी है अपनी पल्सर मोटरसाइकिल की चाबी। और भाई वो दूसरा वाला है ना एक्सपल्स जो हमने आज शाम से लिया है, अभी भी कम से कम बोले एक हफ्ता लगने वाला है भाई ठीक होने के लिए। मतलब वो वारंटी में है ना, अपने हिसाब से ठीक करेंगे और उसका इंजन भी खुलेगा, उसमें थोड़ा टाइम लगता है। और इस टाइम अगर आप गौर से देखोगे ना, पूरा मोहल्ला ना आपको शांत नजर आएगा, क्योंकि सभी ना अभी खेतों वाली साइड गए हैं, सभी के पास गाय हैं, कुछ ना कुछ है रखा हुआ है, और सभी अभी खेतों वाली साइड गए हैं घास लेने के लिए। और शाम को देखना यहाँ पे लाइन लगी होती है, जो भी आता है ना घास लेके घर की ओर जा रहा होता है। ठीक है, एनीवे चलते हैं अभी शाम को, तो हमारे यहाँ पे भी महफिल लगी जाती है। और वो देखो भाई नानू जी भी घास लेके आ चुके हैं। नानू किन्ने फेरे लाने होने दो दिना च? दो फेरे? ए नानू झूठ बोला था यार, मैं नानू को पूछ रहा हूँ आप कितनी बार जाते हो घास लेने के लिए? नानू बोल रहे हैं दो बार, पर मैं जब भी देखूँ ना नानू कम से कम तीन चार बार जाते हैं भाई, कम से कम एट्टी फाइव नब्बे के आसपास हो चुके हैं, तब भी दो बार खेतों में जाते हैं भाई। ठीक है नानू, कोई नहीं, मैं भी आज खेतर वाली साइड जाना है। वही है ना। और जो मैं नानू जी दिखाता हूँ ना, अभी घास लेके गया, मतलब इनके साथ ना भगवान जी ने बहुत बुरी करी है। अभी इनके लड़के की ना कुछ टाइम पहले शादी हुई थी, मैंने आपको बताया था ना, कम से कम तीस पैंतीस साल के थे, अभी नई नई शादी हुई थी, कम से कम दो तीन साल हुए शादी हुए, फिर उनकी डेथ होगी। इकलौता बेटा था भाई, और तीन बहनें थी। फिर नानू ने चलो किसी तरह मेहनत करके तीन लड़कियों की शादी कर दी, चौथे लड़के भी करी, और पर लास्ट में उसकी डेथ होगी। फिर सारी जिम्मेदारी नानू के ऊपर आ चुकी है। छोटे छोटे लड़के भी है, कम से कम सातवीं या आठवीं क्लास में पढ़ते हैं, इसलिए नानू को सारा काम घर का करना पड़ता है। तभी बोलते हैं भाई भगवान कभी भी परीक्षा ले सकता है यार, बड़ा बुरा करा है ना भगवान ने। ओ मेरे दिल की धड़कन चुरा लूंगा तुम्हें। ओ पीछे हट जा भरा।
बाइक से ना पाँच किलोमीटर, पाँच सॉरी सॉरी पाँच मिनट का सफ़र तय करके पहुँच चुके हैं खेतों वाली साइड। और कुछ ऐसा नज़ारा है भाई, दिख रहा है ना, हर जगह आपको ना गेहूँ दिखेगी। सांस क्यों चढ़ी हुई है भाई? मैं तो दौड़ा भी नहीं हूँ। मैं ना इतनी ज़ोर ज़ोर से बोलता हूँ ना, आदत हो चुकी है, थोड़ी सी ना सांस फूल जाती है। एनीवे लंबी सांस ले अंकुश। हाँ तो भाई दिख रहा है ना, हर जगह गेहूँ की फ़सल है यार। फ़िलहाल अभी तक तो भगवान ने साथ दिया है। लास्ट में ना इतनी ज़्यादा आंधी चलती है ना, बारिश और आंधी, फिर लास्ट में गेहूँ गिर जाती है। पर फ़िलहाल भगवान की दया से अभी तो सही सलामत है। इस बार मुझे लग रहा है कोई बीमारी भी नहीं लगी है ना। सही सलामत है यार। फ़िलहाल अपनी अभी खे, अपना खेत आ गया है। अभी तो मैं तो दूसरों के दिखाए जा रहा हूँ अपने मोहल्ले वालों की। मस्त है यार खेतों वाली साइड के ना मस्त आ, क्या बोलते हैं चिल वाला। बड़ी नहीं ज़्यादा आ रहा। वातावरण एटमोसफेयर कितना मस्त होता है मतलब कोई टेंशन नहीं है कोई आवाज़ें नहीं आ रही। बिल्कुल शांति भाई। राधे राधे जी। ने बोला है ना हमारे मोहल्ले वाले जितने भी लोग हैं ना दिख रहा है सभी ने गाय माता रखी हुई है। और ये सारी हमारे मोहल्ले वालों की है, कौन सा है भाई शॉर्टकट रास्ता जे वाला है शायद। मैं भी आपको बताया जब गेहूँ लगाई थी ना लास्ट टाइम उसी टाइम आया था। आपको पता है ना, वहाँ पे मैंने रील भी बनाई थी, ट्रैक्टर भी चलाया था, कुछ ऐसा ही है। और वो है भाई सामने नेशनल हाईवे का काम कितनी जोरों दोरों से लगा है भाई। जब भी मैं आता हूँ ना दो महीने के बाद घर भाई, पता नहीं चलता जी हमारे वाला अड्डा है। अड्डा बोले तो जो हमारा गाँव का बस स्टेशन होता है, पता नहीं चलता भाई। कितना मस्त लग रहा है ना खेतों वाली साइड आके सच्ची यार। लो भाई चेकआउट करो, पहुँच गया अंकुश भाई अपने खेत में। और जो सुकून आता है ना सच्ची यार, अपनी बचपन की सारी ज़्यादा इधर ही है। जब मैंने कच्चा पहनना भी नहीं सीखा था, उस टाइम से मैं खेतों में काम कर रहा हूँ भाई। अंकुश ऐसा है। और अभी ना पानी नहीं आ रहा है ना, इसकी वजह से ना अपना घास भी सूखा जा रहा है। और यहाँ पे तो अच्छा है, ये सूख रहा है सारा। अभी पानी आएगा, बैसाखी पे आएगा, क्योंकि जो रिवर से पानी आता है ना, रावी से आता है, तावी, रावी। यार ये क्या हो रहा है, मेरे पास में रिवर दरिया है, मुझे नाम ही नहीं ज़्यादा आ रहा, शायद रावी से आता है। तो भाई वहाँ पे ना उज्ज उज्ज सॉरी उज्ज दरिया से आता है। तो वहाँ पे अभी ना पानी नीचे की ओर छोड़ा जाता है, मतलब पानी ना ज़्यादा होता ही नहीं है। तो अभी जब बरसात होगी ना पहली वाली, जब बर्फ़ पिघलना शुरू हो जाएगी गर्मियों में, फिर जाके पानी आएगा भाई। कुछ ऐसा है। फिलहाल हमारी गेहूँ भी मस्त है यार, दिख रहा है। पर ये छिट्टा ना इतना बड़ा बड़ा नहीं है यार, थोड़ी हल्की क्वालिटी का हमने बीज तो वैसे हमने जो आ, मिलता है ना, कहाँ से मिली है यार, मतलब क्या यार दुकानों के नाम ही नहीं ज़्यादा आ रहे। मतलब जो गवर्नमेंट ने दुकानें बनाई होती है ना, गवर्नमेंट ने बोल रहा हूँ, ब्लॉक से, ब्लॉक ब्लॉक से लिया है ये गेहूँ का बीज, बट इतना यार खास भी नहीं है यार। देखो कई कहीं पे मरा हुआ है सारा का सारा। वैसे इतना लंबा छुट्टा भी नहीं है, छुट्टा बोलते हैं ना इसे, बाजरे का छुट्टा। <laughs> चलो भाई और आगे जाके देखते हैं।
सही है भाई, मेरी खुशी ना आप इस तरह समझ सकते हो, जो शहरों में काम करते हैं, जब वो, जब कभी अपने खेतों वाली साइड जाते होंगे, गाँव में जाते होंगे, पुश्तैनी गाँव में, फिर जो वाइब आती है ना, सेम वाइब मेरे को फील हो रही है अभी। ओके। नहीं नहीं, खास नहीं है यार गेहूँ इस बार, पता नहीं क्या हो गया। मतलब फ़िलहाल तो ठीक है, अभी भाई इतनी सारी आंधी आएगी, पता नहीं है लास्ट तक सरवाइव कर पाएगी या नहीं, पर इतना है कि अपने खाने के लिए हो ही जाएगी। कुछ ऐसी है। और वो दिख रहा है ना नीचे वाला खेत, वहाँ पे हमने लगाई है सिर्फ़ गेहूँ, और ये दिख रहा है ना छोटे छोटे चार खेत, यहाँ पे हमने लगाई है जोई सत्तू के लिए। सत्तू के लिए लगाई है, सत्तू ज़्यादा खाते तो नहीं है, पर फिर भी थोड़ा बहुत सत्तू बनाएँगे। और बाकी का ना भूसे के साथ ना थोड़ा आटा मिक्स करके ना गाय गौशाला को देंगे, क्योंकि वो ना ठंडा रहता है और गर्मियों में थोड़ी अपनी गौशाला को भी ठंडक चाहिए, भैंस को, गाय को, तो उसके लिए ये सारा लगाया हुआ है। और ये वाइट वाइट फूल आपको दिख रहे हैं ना, इसे क्या बोलते हैं मेरे दोस्त, नाम ही भूल गया। एक तो मैं काफ़ी टाइम के बाद खेतों में आ रहा हूँ ना, इसे बोलते हैं मोंगरे, शायद मेरे को मोंगरे बोलते हैं, डोगरी में मोंगरे बोलते हैं, पंजाबी में। तो ये है भाई मोंगरे, टेस्ट करके दिखाता हूँ कैसे हैं। हम्म। वो दिख रहे हैं ना सामने इतने सारे ट्रक चल रहे हैं। अगर आप जम्मू वाली साइड या कश्मीर वाली साइड जाते हो ना, तो आप बिल्कुल हमारे खेतों के खेतों के बगल से निकलते हो। ज़्यादा भी नहीं होगा, आधा किलोमीटर होगा, वो दिख रहे होंगे सामने से गुजर रहे हैं ना, मतलब इतनी पास से गुजरते हो हम हमारे खेतों वाली साइड से। ठीक है, एनीवे चलते हैं अभी। और मेरे दोस्त अगर मैं अपनी ज़िंदगी के ना पाँच छः साल पीछे चला जाऊँ ना, तो भाई इन दिनों में ना खेतों वाली साइड जम के भाई हमें ये भी पता होता था, ऐसा ऐसा बोल बर्ड खाए जा रहा हूँ, मतलब हमें ना ये भी पता था कहाँ पे घास होता है कहाँ पे नहीं होता है, मतलब हर जगह से घास काटा हुआ है इन दिनों में खासकर, क्योंकि इन दिनों में ना बरसीना अपना खत्म हो जाता है और गेहूँ के बीच से घास काटना पड़ता है। और ऐसी कोई जगह नहीं है, कोई ऐसी वाली क्या बोलते हैं, इसे बीड़ बोलते हैं, आड़ बोलते हैं, हम तो आड़ी बोलते हैं, ऐसी कोई आड़ी नहीं है यहाँ पे मैंने घास ना काटा हो। मम्मी कसम सच्ची बोल रहा हूँ यार, विश्वास करो मेरे ऊपर। जितना भी आपको आसपास दिख रहा है ना एरिया, हर एक आड़ ऐसी वाली, इसके ऊपर से मैंने घास काटा हुआ है भाई। मतलब बहुत कुछ, बहुत मेहनत करी है, कुछ ऐसे बोल सकते हैं। तो ठीक है मेरे दोस्त, अभी चलते हैं। अभी हम जाने वाले हैं, यहाँ पे हमने आलू हुए थे ना चार क्विंटल, और यहाँ पे सब्जी लगाई हुई है, वहाँ पे चलते हैं। और अभी यहाँ पे आएँगे जब गेहूँ कटने वाली होगी ना, उस टाइम आएँगे, सही है ना। चलते हैं मेरे दोस्त। अभी कितना मस्त लग रहा है यार खेतों वाली साइड, सच्ची यार, मतलब बड़ी शांति शांति सी बनी हुई है ना भाई। लास्ट टाइम आपको ज़्यादा ना, जब हम गेहूँ लगा रहे थे खेतों में, उस टाइम मैंने यहाँ से ना गन्ना लिया था भाई। अभी तक गन्ने के गन्ने ना वैसे के वैसे हैं। पहले मेरे को लग रहा था इन्होंने ना गुड़ बना लिया होगा, बट अभी कुछ भी नहीं करा है। वैसे भी अपने नानू जी के जो भाई है ना, उनका खेत है। और ये इकलौता भाई हमारे मोहल्ले में इन्होंने सिर्फ कमांद लगाया हुआ है, कमांद बोलते हैं पंजाबी में भाई। तो चलो भाई, अभी मैंने पूछ लिया है, अभी मैं अपने मन पसंद का गन्ना ले सकता हूँ। पर दिक्कत यह है कि गन्ने के खेत में जाने के बाद ना गन्ना कोई पसंद आता ही नहीं है, ऐसी कहावत है भाई। वैसे सारे अभी पके हुए हैं, पके हुए हैं मतलब मीठे हैं। और गन्ने की पहचान होती है गन्ने का ना, मतलब पत <laughs> क्या बोल रहा हूँ मैं? ये वाला गन्ना सही है वैसे। वैसे काला गन्ना हो ना, वो मीठा ज़्यादा रहता है, ये वाला ठीक है। ज़्यादा बड़ा भी नहीं लेना है, फिर खाया नहीं जाता भाई। चलो यार, कौन सा लूँ, अभी पसंद ही नहीं आ रहा, यहाँ पे सारे एक से एक बढ़ के हैं। चलो, ये वाला ले लेते हैं भाई। जय श्री कृष्णा। मेरा दोस्त एक ना जमाना था जब अपने बुज़ुर्ग लोग ना एक जगह बैठे बैठे दो तीन गन्ने चूस लेते थे मतलब खा लेते थे दांतों से। बट आजकल के नौजवानों के मुँह में दांत ही नहीं है मतलब गुटखा खा खा के सारे खत्म कर दिए। और भाई इतना बड़ा गन्ना तो ले लिया, मुझे वही टेंशन हो रही है खत्म कैसे करना है भाई, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है, ऐसे चबाना पड़ता है ऐसे ऐसे करके।
अगर खराब हुई है तो खेत वाले मारेंगे ऐसे।
हम्म। तो मेरे दोस्त अभी ना मैं अपने उस वाले खेत में पहुँच चुका हूँ। यहाँ पे मामा जी बोल रहे थे ना चार क्विंटल आलू हैं, और यहाँ पे शाम हो चुकी है, मामी जी निकाल रहे हैं गाय का दूध। और भाई पहले मेरे को लग रहा था यहाँ पे ना अपनी बहुत सारी सब्जी होगी, जैसे मैं लास्ट टाइम जब लगाए थे ना उस टाइम कितनी सारी सब्जी लगाई थी, बट टाइम पे ना पानी आया नहीं है, सारी की सारी ऐसे मरी हुई है। ओनली यहाँ पे अपना लहसुन बचा हुआ है, यहाँ भी लहसुन है, घर पे भी लहसुन है, पता नहीं इतना सारा लहसुन क्या करने वाले हैं घर वाले। और यहाँ पे चेकआउट करो जी भाई, अपने मटर टाइम पे साफ करे होते ना तो भाई मतलब सब्जी टाइम पे मिल जाती, बट अभी भी फिलहाल ना सब्जी तो मिल ही जाती है, क्योंकि मटर ना रास्ता भी है साथ में, आता जाता बंदा खाता भी रहता है। और एक सब्जी जी है भाई अपनी, जी कौन सी सब्जी है यार, इसका नाम ही नहीं ज़्यादा आ रहा, क्यों क्यों कुछ ऐसा बोलते हैं, बस इतना ही है यार। पहले मेरे को लग रहा था यहाँ पे सब्जी होगी, बट पानी नहीं आया ना टाइम पे, तो सारी सब्जी खराब हो चुकी है, मतलब खत्म होगी, कुछ ऐसा ही बोल सकते हैं। सीजन भी अभी खत्म हो रहा है ना, और बाकी जगह भाई अपना बरसीन ही है। तो ठीक है मैं दोस्त अभी चलते हैं, शाम भी हो चुकी है, घर की तरफ रवाना होते हैं अभी।